नमस्कार, मुद्दा देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ ज्योति सांगवान। हरियाणा कांग्रेस मानो गुटबाजी का दूसरा नाम हो गया के नए प्रभारी बाबरिया भी पार्टी की गुटबाजी का बवाल रोकने में लगभग नाकाम नजर आ रहे हैं। अब कोऑर्डिनेटर्स बनाए गए, जिला अध्यक्ष बनाए जाने की उम्मीद जगी, लेकिन नेताओं के समर्थकों की नारेबाजी, बवाल और टकराव के बीच संगठन गठन एक बार फिर से चुनौती साबित हो रहा है। चर्चा कांग्रेस की गुटबाजी को लेकर करेंगे, पहले एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
बाप बेटे की नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
हरियाणा कांग्रेस की गुटबाजी कम होने के बजाय लगातार बढ़ रही है। कांग्रेस ऑब्जर्वर और कोऑर्डिनेटर्स को जगह जगह अलग अलग गुटों के अलग अलग नेताओं के समर्थकों के विरोध का सामना करना पड़ रहा है। जी हां, करीब एक चौथाई हरियाणा में संगठन गठन की कवायद को नारेबाजी और विरोध के रूप में बड़ा झटका लगा के जींद, गुरुग्राम, नारनौल के बाद अब करनाल और कुरुक्षेत्र में केवल नारेबाजी या हंगामा नहीं हुआ, बल्कि कार्यकर्ताओं और नेताओं के समर्थकों के बीच जमकर लात घूंसे चलेंगे।
देखिए, जो ये गो बैक के नारे लगाए गए हैं, ये हमारा विरोध इसीलिए है कि भाई जो ये कमेटी गठित की गई है, जो ये ऑब्जर्वर बनाए गए हैं, इनके अंदर दोबारा से चेंज किया जाए और सभी नेताओं को एक साथ लेकर के एक अच्छी कमेटी बनाई जाए, पूरे हरियाणा के अंदर अच्छे ऑब्जर्वर बनाए जाएं, ताकि वही कांग्रेस को कांग्रेस का हरियाणा के अंदर राज लाया जाए, इसके राज लाने में आसानी हो। तो गुटबाजी, कुछ लोग गुटबाजी दिखा रहे हैं, ये सभी लोग गुटबाजी नहीं दिखा रहे, सब कुछ लोग गुटबाजी दिखा रहे हैं और उन लोगों को रोकने के लिए ये सभी जींद जिले के कार्यकर्ता यहाँ एकत्रित हुए हैं।
भाई साहब, हम इसलिए विरोध कर रहे हैं, आज कांग्रेस पार्टी के कोऑर्डिनेटर और प्रभारी आए हुए हैं। ये जिला जींद के कार्यकर्ताओं के साथ बहुत बड़ा धोखा हो रहा है। बाबू बेटा सिर्फ अपने आदमियों को एडजस्ट करने के लिए एक मैनिपुलेट कर रहे हैं। एक षड्यंत्र के तहत ना नरवाना में किसी के पास संदेशा है, ना उचाना में किसी के पास संदेशा है, ना जींद में कार्यकर्ताओं के पास संदेशा है। हालांकि जो नरवाना से चुनाव लड़ चुके हैं कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी, उनको भी कोई सूचना है। ये पार्टी को हैंग करना चाहते।
बड़ा ये अक्षोभ का विषय है, दुख का विषय है कि यहाँ भाई भतीजावाद ये इस तरह का नहीं होना चाहिए। जनता चाहती है बीजेपी का तख्ता पलट करना और हम लोग आपस में लड़ रहे हैं। ये मेरे मेरे दिमाग से बाहर है ये बात, मैं इसको गलत समझता हूं। अगर कोई नेता गुंडागर्दी बदमाशी करता, अपना वर्चस्व स्थापित करने की चेष्टा करता, कोई भी हो, ये राजीव गांधी की पार्टी है, ये राहुल की पार्टी है, ये इंदिरा जी की शहादत की पार्टी है, ये नेहरू जी की कुर्बानी की पार्टी है, तो कांग्रेस के सिद्धांतों पे ही इसका इम्प्लीमेंट होना चाहिए। जिस तरीके से
भूपेंद्र हुड्डा तो कांग्रेस है, लेकिन ये नहीं चलेगा बिल्कुल भी।
पर विरोध तो गलत है नहीं, आप विरोध कर रहे हैं।
नहीं, विरोध क्यों नहीं करेगा के नाम, और विरोध करेंगे के नाम है तो सारा तानाशाही वाला रवैया ये कर रहे हैं के नाम, टोटली जितना भी कर रहे हैं।
आप बुलाए नहीं थे कि मीटिंग में?
नहीं, हमने किसी को संदेश।
कांग्रेस की गुटबाजी पर भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी ने भी कांग्रेस को आड़े हाथ लिया है।
लेकिन जिन लोगों में अपने यहाँ अनुशासन नहीं है तो वो प्रदेश में क्या दे सकते हैं? जो स्वयं एक ठीक से पार्टी नहीं चला सकते, जब पार्टी को ठीक तरीके से चला सकते हैं उससे प्रदेश को कैसे चलाएंगे? तो जिस प्रकार का पक्षपात पहले किया गया, दस साल कांग्रेस का शासन रहा, तो आप उसमें देख लो कि जिस प्रकार का पक्षपात होया कि ये मेरे लोग हैं, ये फलाने के लोग हैं, उनकी पार्टी में भी, हमें तो आप छोड़ ही दो, हमारी पार्टी अलग है, लेकिन वो तो अपनी पार्टी में भी ये उसके लोग हैं, ये उसके लोग हैं, अगर इसके लोग हैं तो काम होगा, उसके लोग हैं तो नहीं होगा, हमारा तो छोड़ ही दो, हमारा तो कहीं नहीं काम करना उन्होंने। तो इस प्रकार से उन्होंने पूरे प्रदेश को बांट दिया था, चाहे रोजगार देने की बात थी, चाहे डेवलपमेंट की बात थी।
गुट पर है, आपस में उलझ रहे हैं।
नहीं, मैंने ये कहा था, बहुत पहले कहा था, हरियाणा हरियाणा कांग्रेस मुक्त होने जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश के मनोहर लाल जी फिर तीसरी बार हरियाणा के मुख्यमंत्री बनेंगे। इसे बनेंगे, कोई परिवार की है, कोई बाप की है, कोई बेटा की है, कहीं तीन पीढ़ी की सरकार है। हर लोग स्वतंत्र, हर लोग स्वतंत्र चाहते हैं और कांग्रेस हरियाणा में कहीं है ही नहीं।
आज फिर हमने हरियाणा के करनाल जिले के अंदर तमाशा देखा। पिछले कई दिनों से हम देख रहे हैं कि किस तरीके से कांग्रेस की गुटबाजी वो सामने है। गुरुग्राम के अंदर, नारनौल के अंदर, हिसार के अंदर, जींद के अंदर, हर जगह ऑब्जर्वर गो बैक, प्रभारी मुर्दाबाद, बाप बेटे का संगठन नहीं चलेगा, इस तरह की बातें। मैं समझता हूं कि आज जरूरत तो इस बात की थी कि कांग्रेस हरियाणा की सड़कों के ऊपर लड़ती दिखती, लेकिन वो आपस में ही लड़ने में लगे। समझता हूं कि सत्ता के लालच में अभी एक दूसरे का सर फोड़ने में लगे हुए हैं। और मैंने तो पहले भी इस बात को कहा है कि साथियों, ऐसे लोगों से बचो जिनको केवल सत्ता का लालच हो, जो केवल प्रदेश को, देश को लूटना चाहते हो, जहां अनुशासन ना हो, जहां पर गुटबाजी ही गुटबाजी हो, जहां प्यार प्रेम के रिश्ते ना हो, जहां पर एकता ना हो, वहां से निकलिए।
जाहिर है हरियाणा की सभी राजनीतिक पार्टियां मिशन दो हज़ार चौबीस में जुटी हैं, जीत का दावा हो रहा है। कार्यक्रमों और लोगों की भीड़ के लिहाज से कांग्रेस मजबूत तो नजर आ रही है, लेकिन कांग्रेस में संगठन निर्माण बेहद मुश्किल दिख रहा है। अब एक कदम संगठन गठन की ओर बढ़ाया गया तो हालात बद से बदतर होते नजर आए। ऐसे में सवाल ये, क्या इसी तरह की गुटबाजी के बीच कांग्रेस सत्ता में आने का सपना देख रही है? और अगर खेमेबाजी यूं ही हावी रही तो क्या कांग्रेस का संगठन तैयार हो पाएगा? News desk, Haryana news. चलो चर्चा की शुरुआत करते हैं। रामराज जी शर्मा प्रवक्ता बी जे पी हमारे साथ जुड़ गए हैं, कांग्रेस प्रवक्ता राकेश गर्ग जी, प्रवक्ता इनेलो रजवंत डहीनवाल जी, प्रवक्ता आम आदमी पार्टी डॉक्टर पंकज बेनीवाल जी हमारे साथ स्टूडियो में हैं, वरिष्ठ पत्रकार राजेंद्र जादून जी भी चर्चा में जुड़ गए हैं। स्वागत है आप सभी का। शुरुआत राकेश जी आपसे।
जब जब पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बदलते हैं, नए प्रभारी आते हैं, तब तब हर बार का दावा एकजुट होकर काम करेंगे, मजबूती से काम करेंगे, संगठन की लिस्ट आएगी। लेकिन इस बार भी स्थिति ढाक के तीन पात, या कह लें कि पहले से भी ज्यादा हाल बेहाल हैं। इस बार तो बाबरिया के खिलाफ भी नारे लग रहे हैं, बाबरिया मुर्दाबाद के नारे सुनाई दिए गए।
ज्योति जी, सबसे पहले मैं आपको नमस्कार करता हूं और जो ये अपने चैनल के प्रबुद्ध हमारे प्रवक्ता साथी बैठे, मैं इन सबको भी नमस्कार करता हूं।
नमस्कार।
और आपके चैनल के माध्यम से जो ढाई करोड़ प्रदेश की जनता Haryana News को देख रही है, उन सबको भी मैं अपनी तरफ से और कांग्रेस पार्टी की तरफ से सादर नमस्कार करता हूं। और आज जो विषय आपने शुरू किया है ज्योति जी, मुझे लगता है कि कांग्रेस की तथाकथित फूट या जो आप ये शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके लिए आपने एक तय समय सीमा की है, पैंतालीस मिनट की ये डिबेट आपने रखी है। लेकिन अगर यही फूट अगर आप जजपा पार्टी के लिए रखते तो मुझे लगता है कि आपको शायद साढ़े चार घंटे की डिबेट रखनी पड़ती। लेकिन अगर इसी फूट की बात अगर आप भारतीय जनता पार्टी के लिए करते तो मैं आपको दावा करके कह सकता हूं कि आपको कम से कम भी साढ़े चार दिन की डिबेट रखनी पड़ती। और यह बात मैं आपको क्यों कह रहा हूं ज्योति जी, इस बात को समझिए। जो वीडियो आज आप दिखा रहे हैं, निश्चित रूप से एक लंबे अंतराल के बाद कांग्रेस के अंदर संगठन की प्रक्रिया जोर पकड़ रही है। प्रभारी लगाए गए हैं, पर्यवेक्षक लगाए जा रहे हैं और वो अलग अलग क्षेत्रों में जाकर, अलग अलग जिलों में जाकर जो हमारे कार्यकर्ता है उनकी राय और उनका एक विश्लेषण किया जा रहा है। तो बड़ी पार्टी है। आप ये देखिए कि आपके खुद के शब्द हैं कि अलग अलग गुट, जबकि कांग्रेस पार्टी के अंदर कोई गुट नहीं है, बड़े बड़े तमाम नेता हमारी पार्टी के अंदर हैं जो अपने अपने क्षेत्रों में बैठकर पार्टी को मजबूत कर रहे हैं। और जजपा और भारतीय जनता पार्टी की जो नाकाम और फेलियर सरकार है, चाहे वो भ्रष्टाचार का मुद्दा है, महंगाई का मुद्दा है, बेरोजगारी का मुद्दा है, लॉ एंड ऑर्डर का मुद्दा है, उसको बिल्कुल बेनकाब करने के लिए हमारे तमाम नेता सड़कों पर है, प्रदर्शन कर रहे हैं और अलग अलग अपनी पूरी ताकत के साथ इन लोगों से लड़ रहे हैं। अब संगठन निर्माण का जो आपका सवाल है, मैं किसी सवाल को भागूंगा नहीं ज्योति जी, आपके हर सवाल का जवाब दूंगा। आप ये देखिए, जब संगठन का निर्माण किया जा रहा है, आपके मुंह के शब्द हैं कि पार्टी के कार्यकर्ता, पार्टी के कार्यकर्ता, एक भी नेता, मैं दूसरी बात पर भी आऊंगा, कोई हमारा एक नेता जिनको आप अलग अलग गुटों में बांटकर चलते हैं, किसी के मुंह से आपने एक भी ऐसा शब्द सुना जो कि आप ये कहें कि फलाने ने फलाने नेता के लिए ये शब्द बोला? ये कार्यकर्ता है। हो सकता है हम इसकी जांच करवाएंगे, हमारे जो प्रभारी वहां बैठे हुए थे, अगर कोई अनुशासनहीनता हुई है, जिम्मेदारी के साथ आपके चैनल पर स्वीकार करते हैं, अगर कहीं कोई अनुशासनहीनता हुई है और वो हमारी पार्टी का कार्यकर्ता है, तो जो पर्यवेक्षक, जो प्रभारी वहां बैठे हैं, वो रिपोर्ट।
चलिए, अच्छी बात है आपने कहा कि आप सवालों से नहीं भागेंगे।
देंगे तो निश्चित रूप से
आपने कहा कि ये प्रक्रिया का हिस्सा है, आपने कहा कि हम संगठन गठन की ओर बढ़ रहे हैं, तो क्या वाकई ये प्रक्रिया, क्या ऐसी प्रक्रिया होती है?
मुझ जो ज्योति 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 सिर्फ सिर्फ तीस सेकंड में, ज्योति सिर्फ
जब आप ये कहते हैं कि बीजेपी में चार दिन की डिबेट होनी चाहिए गुटबाजी को लेकर, बीजेपी की किस लिस्ट को लेकर आपने गुटबाजी देखी?
ज्योति सिर्फ तीस सेकंड में मैं
कब ये मारपीट हुई, कब टकराव हुआ, कब नारेबाजी हुई, प्रभारी के खिलाफ कब नारेबाजी हुई?
मैं मैं उसी बात पर आया हूं ज्योति जी, सिर्फ तीस मिनट तीस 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 मिनट और सुन लीजिए ना, तीस मिनट और तीस तीस सेकंड और सुन लीजिए ना। हमारे यहां जो आज आप दिखा रहे हैं ये कार्यकर्ताओं के बयान दिखा रहे हैं, और ये कार्यकर्ता किस पार्टी के किस हैसियत से है, कितने पुराने हैं, कितने नए हैं, है या नहीं है, इसकी पूरी जांच हम पार्टी का अंदरूनी मामला है करवा लेंगे। लेकिन जब मैं भारतीय जनता पार्टी और जजपा की बात कर रहा हूं, क्या आप पत्रकार लोग गवाह नहीं है? मनीष ग्रोवर और अरविंद शर्मा दो बड़े नेता, एक पूर्व मंत्री और एक आज का मौजूदा विधायक, मुख्यमंत्री जी और गृह मंत्री जी गाहे बगाए, इनके बीच के अलगाववाद की खबरें भी आती है। मुख्यमंत्री जी और राव इंद्रजीत सिंह जी एक ही मंच के ऊपर किस तरीके की अलग अलग बयानबाजी करते हैं। देवेंद्र बबली जी अपने विधानसभा क्षेत्र के अंदर बैठकर पूर्व प्रदेश अध्यक्ष के ऊपर किस प्रकार करप्शन के आरोप लगाते हैं। दादा गौतम पूरी की पूरी जजपा को लपेट देते हैं। ईश्वर सिंह जी, रामनिवास जी किस प्रकार डिप्टी सी एम के ऊपर आरोप लगाते हैं। रामकरण काला जी अभी जो मुद्दा हुआ था अपने चेयरमैन पद से इस्तीफा देते हैं। अजय और अभय चौटाला जी किस प्रकार एक दूसरे के ऊपर आरोप और प्रत्यारोप, और किस और जिस प्रकार से डिप्टी सी एम के ऊपर चौधरी वीरेंद्र सिंह जी और उनके पुत्र लगे हुए। मैं नेता गिना रहा हूं, एक भी कार्यकर्ता का नाम नहीं लिया। ये वो लोग हैं, मुख्यमंत्री हैं, डिप्टी सी एम है, मंत्री है, विधायक है, या आज की डेट में मेंबर पार्लियामेंट है, एक भी कार्यकर्ता नहीं है। इसीलिए मैंने कहा अगर जजपा के ऊपर बात करेंगे तो पैंतालीस मिनट साढ़े चार घंटे, और भाजपा पे बात करेंगे तो साढ़े चार दिन कम पड़ जाएंगे।
रणदीप को क्यों भागना पड़ा राजस्थान?
और आखिरी बात और सुनिए ज्योति जी, आखिरी लाइन और सुन लीजिए।
हरियाणा से कौन उसको एम पी राज्यसभा का चुनाव लड़वाया?
वो अरे सर बीच में मत बोलिए, आपको
राकेश जी, आपने बहुत विस्तार से बात कह ली,
रणदीप सुरजेवाला के बारे में बोलिए, राजस्थान से चुनाव कौन लड़वाया?
समय मिलेगा खुल के बोलना। और अगर मेरे बीच में बोले शर्मा जी, शर्मा जी अगर मेरे बीच में बोले तो आप बोल नहीं पाएंगे।
हम्म,
धैर्य धैर्य रखिए, सीनियर प्रवक्ता धैर्य रखिए।
हाँ हाँ बोलिए, बोलने के लिए आए भाई, बोलने के लिए आए हैं, बोलिए।
ज्योति जी हमारे साथ पता क्या पोजीशन है
आप आप काफी समय ले चुके हैं गर्ग जी, आप कंप्लीट, आप आप अपना उत्तर भी जिस जिस तरह से आपको उत्तर देना था आप दे चुके हैं, आप काउंटर, आपको अभी से अटैक भी कर चुके हैं आप दूसरे नेताओं पर, दूसरी पार्टियों पर।
वो सुनिए सुनिए धैर्य से सुनिए मेरे साथी भाई सुनिए। चलो एक लाइन
मैं अभी आगे बढ़ूंगी चर्चा में, बहुत जल्दी दस सेकंड, मतलब दस सेकंड कंप्लीट कीजिए।
दस सेकंड और सुन लीजिए, दस सेकंड सुन लीजिए, चलिए ठीक है। वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होती, हम आह भी भरते हैं तो हो जाते हैं बदनाम।
आप लोगों की तो देखिए नारेबाजी हो रही है, मारपीट की नौबत आ गई है। आप ये कहते हैं कि इन, आपके नेताओं के बयान कब नहीं आते राकेश जी? आपके नेता कितनी बार ही नहीं कहते कि जब हुड्डा साहब मुख्यमंत्री थे तब उत्तर हरियाणा का विकास नहीं हो पाया। कभी कहा जाता है कि एक जाति की पार्टी एक परिवार की पार्टी नहीं रहेगी। आपके सामने सारे ही बयान हैं, आप उनको अनदेखा कर रहे हैं, आप दूसरी पार्टियों पर सवाल खड़े कर रहे हैं। रामराज जी, रामराज जी, नहीं नहीं, आप अभी आएंगे, अभी तो शुरुआत हुई है डिबेट की, आप काफी समय ले चुके हैं।
ज्योति जी ज्योति जी ज्योति जी उन नेताओं के बयान चलाइए, मैं चलिए आप आप, आप ले लीजिए, ठीक है।
भाई भाई
मैंने बोलन दे।
रामराज जी, हम पहले भी कई बार चर्चा कर चुके हैं, लेकिन इस बार चूंकि जब कोऑर्डिनेटर बनाए गए तो एक उम्मीद ये जगी कि हो सकता है कि इस बार जिला अध्यक्ष भी बना लिए जाएंगे, लेकिन इस बार तो नारेबाजी पहले से भी अधिक, इस बार वर्चस्व की लड़ाई पहले से भी अधिक नजर आ रही है।
ऐसा है ज्योति जी, ऐसा देखो क्या है, जैसे आपको मालूम है माननीय नरेंद्र मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री जी की रहनुमाई में, उनकी अगुवाई में हमारा देश आगे बढ़ रहा है।
हम्म
रक्षा के क्षेत्र में हम आत्मनिर्भर हो गए हैं, इकोनॉमिक में भी हम आगे बढ़े हैं, विदेशों में हमारी धाक जमी है। विदेशों में जाते हमारे प्रधानमंत्री जी का बहुत भव्य स्वागत होता है। अन्य देशों के राष्ट्राध्यक्ष, शासनाध्यक्ष हमारे को, हमारे प्रधानमंत्री जी का बहुत ज्यादा स्वागत करते हैं, ऐसे मानते हैं जैसे कोई भगवान आ गया हो। हरियाणा में भी हम समान समान विकास कार्य पूरे हरियाणा में करवाए हैं हमने, चाहे एम एल ए दूसरी पार्टी का क्यों नहीं हो। नौकरियों में हम पारदर्शिता लाए हैं, गरीबों के बच्चों को नौकरी मिली है। और इनके टाइम में तो कलोई से बाहर नहीं निकलते थे, लाखन माजरा तक रोड बन गया, आगे हमारा जींद शुरू होता हमारा गांव, वहां रोड नहीं बने। अशोक तंवर को इन, इनके को पार्टी छोड़नी पड़ी, उसके ऊपर हमला किया क्योंकि वो राहुल गांधी का सखा था, उसने हुड्डा को बाईपास कर दिया था, हुड्डा जी को। ऐसे रणदीप सुरजेवाला जी को वहां भाग के राजस्थान से एम पी राज्यसभा का चुनाव लड़ना पड़ा, हरियाणा की राजनीति से उसको बेदखल कर दिया। इनके कांग्रेस के अंदर ही कई कांग्रेस हैं, भूपेंद्र हुड्डा कांग्रेस है, दीपेंद्र हुड्डा कांग्रेस है, रणदीप सुरजेवाला कांग्रेस है, कुमारी शैलजा कांग्रेस है, भाई किरण चौधरी कांग्रेस है, उधर से ये और और कांग्रेस को नहीं चलने देते। और विकास कार्य इन्होंने देख लिया, कलोई तो बाहर ये निकले को ना। ये दूसरों के बारे में कटाक्ष करे, पहले अपने बारे में तो बताएं कितने विकास कार्य तुमने कराए हैं। अरे हम, हमने तो सम, पूरे हरियाणा में ये नहीं देखा एम एल ए किस पार्टी का है। नौकरियों में भी हम पारदर्शिता लाए, गरीबों के बच्चों को पहली बार नौकरी मिलने लग रही है। और देवतुल्य जनता जनार्दन को आपका आपका एम पी राज्यसभा वो राक्षस कहता है, राक्षस है, तो जनता से क्या इच्छा करते हैं? आपको इस बात के लिए जनता से माफी मांगनी पड़ेगी, नहीं तो जनता आपको घुसने नहीं देगी। उसके बारे में भी दो शब्द बोलिए आप। आपके नूह हिंसा में आपके एम एल ए पकड़े गए हैं, उनका नाम आया है, उनका नार्को टेस्ट कराई, उनके बारे में भी बोलिए आप। आपकी आपका संगठन तो अभी बना नहीं है। Simon Commission go back, Simon Commission go back, आजादी से पहले से नारे लगते थे, ऐसे observer go back, observer go back, ऐसे नारे लग रहे हैं। हमने बूथ कमेटियां भी बना ली है, पन्ना प्रमुख हमारे सम्मेलन हमारे चलने लग रहे हैं, सबसे मजबूत संगठन हमारा है।
हम्म
आपका तो पहले लट बजने लग रहा है, जींद में लट बजा आपका, यमुनानगर में आज लट बजा, करनाल में लट बजा, रिवाड़ी में लट बजा, नारनौल में लट बजा, भिवानी में लट बजा।
हम्म
तो आपका तो पहले इसे इसको तो सुलहनामा करिए, आपका लट बजने लग रहा है।
ठीक है। हम्म
क्या आप जनता, क्या आप इलेक्शन लड़ोगे? हम तो इलेक्शन के लिए तैयार है, we are ready for election. Booth कमेटियां बन गई हमारी, हमारा तो संगठन बहुत मजबूत संगठन है।
हम्म जी राजवंत जी
जनता जय जयकार कर रही है, हमारे फैसलों पर मोहर लगा रही है। तीसरी बार यहाँ पर हमारे मुख्यमंत्री जी शपथ लेंगे, केंद्र में तीसरी बार माननीय प्रधानमंत्री जी तीसरी बार शपथ लेंगे।
ठीक है, ये भी दावा कर रहे हैं कि हम सरकार बना रहे हैं, तभी इतना उत्साह है कार्यकर्ताओं में।
हाँ, ऐसे लट बजा बजा के सरकार बना रहे, सरकार तो इनकी अभी दिख रही है, जैसे इनकी बज रही है, जैसे इनका लट बज रहा है।
डहीनवाल जी, डहीनवाल जी, डहीनवाल जी, ठीक है सर, ठीक है, आप बात कह चुके हैं अपने।
असल में जी ज्योति जी, जी ज्योति जी, जी ज्योति जी, पहले
डहीनवाल जी, कहीं ऐसा ऐसा तो नहीं है कि कांग्रेस इतनी मजबूत हो, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को ये लग रहा हो कि हमारा ही नेता मुख्यमंत्री बने? देखिए सरकार में तो हम आएंगे, मुख्यमंत्री की कुर्सी भी तैयार है, लेकिन नेता कौन बैठने वाला है, उसको लेकर उसको लेकर ये शक्ति प्रदर्शन चल रहा हो अभी से।
मुख्यमंत्री भी चार पांच दिन के।
देखिए देखिए ज्योति जी, कांग्रेस में ये पिछले दस साल से, ये जब से सत्ता से विमुख हुए नौ साल हो गए और नौ साल में इनके दस प्रभारी बदले जा चुके हैं और हर बार बार ये आती है कि इस बार भी इनका संगठन बन जाएगा, इनका भी संगठन बन जाएगा। इंटरनल मैटर कांग्रेस का है, लेकिन चर्चा जब आ गई तो करना भी पड़ता है और बात बतानी भी पड़ती है कि जिस प्रकार से आज कांग्रेस का जो हाल है वो सबके समझ में आ रहा है कि कांग्रेस में नेता इतने हो गए कि वो अपने से बड़ा किसी को भी नहीं मान रहे, चाहे राहुल गांधी हो, चाहे सोनिया गांधी हो, चाहे प्रियंका गांधी हो या वो कोई भी और भी हो। उसको आज हरियाणा के जो नेता हैं चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा, वो कांग्रेस को अपने लेवल तक सीमित रख रहे हैं। आज हरियाणा में जो कांग्रेस है वो केवल हुड्डा कांग्रेस तक तो सीमित है, लेकिन अगर हुड्डा साहब के अलावा अगर किसी व्यक्ति ने कांग्रेस की जो मूल पार्टी जिसको बोलते हैं या डायरेक्ट राहुल गांधी की जय बोलने का प्रयास किया या कांग्रेस के और नेताओं की जय बोलने का प्रयास किया तो सोच के देख लीजिए उसको पार्टी में नहीं टिकने देंगे, जिसका नुकसान आज यहाँ पर विपक्ष की जो भूमिका है वो तो निभा ही नहीं पा रही, लेकिन उसके साथ साथ जो वर्कर हैं जो कहीं ना कहीं कांग्रेस से जुड़ने का प्रयास कर रहे थे वो भी आज हतोत्साहित होकर अपने घर बैठने का काम कर रहे हैं।
ठीक है। अच्छा डहीनवाल जी, आप और आपकी पार्टी ये मान रहे हैं कि हरियाणा की कांग्रेस हुड्डा कांग्रेस है केवल, ये मान रहे हैं आप?
मैं एक चीज और जी
आएंगे गर्ग साहब, अभी सबसे पहला कमेंट हम ले लेंगे।
नहीं, मैं वही चीज बताना चाह मैं वही चीज बताना चाह रहा हूं कि हुड्डा साहब कांग्रेस पार्टी को अपने तक सीमित करना चाह रहे हैं और दूसरा जो एस आर के ग्रुप है वो कहीं ना कहीं ये सोचने का ये प्रयास कर रहा है कि हम कांग्रेस पार्टी को जिंदा रखें, हुड्डा साहब को साइडलाइन करा दें, और उसी के चक्कर में आज उनकी जो मुख्य जो जिम्मेदारी थी, जो विपक्ष की भूमिका थी, उसको निभा नहीं पा रहे। आप देखिए विधानसभा में भी एक बार बार एक बात आती है कि विधानसभा में कांग्रेस जो मुख्य मुद्दों को उठा छोड़कर और वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का साथ देने का प्रयास करती है, मुख्य मुद्दों से भटक कर कहीं ना कहीं वॉकआउट करने का प्रयास करती है या चर्चा नहीं करते। एक मैं एक बात और भी बताना चाहूंगा कि वहां पर शेर व शायरी का दौर चलता है, जो इतनी जनता की जो समस्या सुनने का या उनके विचार करने की जहां पर जगह होती है वहां पर केवल और केवल शेर और शायरी चल जाती है, एक एक शेर सुनाएगा चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा तो खट्टर साहब उठेंगे, वो दूसरा शेर सुना देंगे। और उनका एक चीज कहते हैं कि शेर का भाई वगैरह, एक कूदे नौ तो दूसरा कूदे तेरह।
आपके शेर तो सबसे बढ़िया है,
हालात तो ये बनी हुई है कि उन्हें हरियाणा की जनता से कोई सरोकार नहीं है।
वो तो आपने भी विधानसभा में कर दिया भाई।
आज हरियाणा की जनता ने देखा कि विकल्प की अगर कोई बात करे तो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, चौधरी अभय सिंह चौटाला के नेतृत्व में जिस प्रकार से परिवर्तन पद यात्रा जो बयासी हलकों में निक, निकली है, चौधरी अभय सिंह चौटाला ने पग पग पर एक एक कदम से हरियाणा को नापा है। और पच्चीस सितंबर को देखना एक बार फिर परिवर्तन की लहर, एक ऐसी लहर आएगी जो विपक्ष और जो अपने आप में सत्ता पक्ष ये कहते हैं कि आज हरियाणा में ही हमें, उनको सबको पता लग जाएगा कि इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी में एक बार जनता फिर उसके साथ जुड़ी जुड़ गई है, क्योंकि उन्होंने इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी का शासन देखा हुआ है, उन्होंने कांग्रेस का भी शासन देखा हुआ है, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का ये लूट खसूट और तानाशाही रवैया भी देखा हुआ है।
हाँ, जब जब भी तो एक पहला छोड़े, जब भी तो एक पहला छोड़े, लूटने वाले लूटने की बात कर रहे हैं।
जनता ये समझ जनता ये समझ चुकी है कि इन लोगों के पल्ले कुछ नहीं है।
आपके आका के भ्रष्टाचार में सजा हो चुकी है,
आपके आ, आपको पता है ना, आपको भी पता है ना कि आप आज क्या कर रहे हैं।
बीस साल डैनवाल जी, बीस साल अगर आप लोगों की आप लोगों
देश को, हरियाणा को बांटने का काम जो लोग कर
आपके आका के भ्रष्टाचार में सजा हो रही है, लूटने वाले
आप लोगों का शासन
रहे हैं,
लूटने की बात कर रहे हैं।
लोगों ने देखा, बीस साल से आप लोगों को सत्ता से बाहर कर रखा है।
जो लोग आज हरियाणा को बांटने का काम कर रहे हैं,
डैनवाल जी, बीस साल हो जाएंगे आप लोगों को, तो शासन देखे तो बहुत समय हो गया आप लोगों का।
मैं देखिए ज्योति जी, ज्योति जी, जनता हर व्यक्ति को एक समय समय पर मौका देती है, जनता हर व्यक्ति को समय समय पर मौका देती है, लेकिन फिर भी एक चीज आती है कि जहां पर दस साल कांग्रेस ने शासन किया और वहीं पर जनता जनता ने भारतीय जनता पार्टी को तो वैसे ही पांच साल के लिए बाहर कर दिया था, लेकिन कहीं ना कहीं उसके
नए वोटर्स आ गए हरियाणा में उसके बाद। हम्म चलिए अभी विषय पर एक बार फिर से आते हैं, कांग्रेस को
वो तो देख चुके हैं,
साथ एक पार्टी जो
लेकर बात कर रहे हैं हम।
नकार चुकी है आपको, जनता नकार चुकी है भाई आपको, आगे एक भी नहीं आएगा।
अपने आप को सत्ता में सुख में भोगने के लिए, और उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में बैठाया। जो लोग भारतीय जनता पार्टी को जमुना पार करने की बात कह रहे थे, आज वही बीजेपी की गोद में बैठे हुए हैं। ये गठबंधन बनाया हुआ है, हरियाणा की जनता को किस प्रकार से लूटा जाए उसके लिए इन्होंने गठबंधन बनाया हुआ है। ये नौकरी की बात करते हैं, ये भ्रष्टाचार के जनक बने हुए हैं।
चलिए मैं अभी चर्चा को आगे ले जाते हुए,
आज आज इन्होंने
नौकरियों में तो आपके आका
आप अपनी बात
देखे जिस
की सजा हो चुकी है,
पूरी कह चुके हैं।
प्रकार से जो भ्रष्टाचार
ठीक है
आपके मुखिया की नौकरियों में सजा हुई थी, इस चीज का ध्यान रखना भाई, याद रखना।
हरियाणा में हुआ है, इतना भ्रष्टाचार तो आज कहीं पर भी नहीं हुआ।
ठीक है बेनीवाल जी,
शायद पता आपको पता भी हो कि दूसरे पार्टी के साथ आप बीजेपी वाले बोल रहे होंगे ना, शायद आपको पता है कि वो एक एक मुखिया उनका भी है, उसके साथ आपका गठबंधन है, एक मुखिया आपका भी होगा ना।
आपको इतना, आप भ्रष्टाचार पे बात कर रहे हो, अरे भ्रष्टाचार में जिसके आका की सजा हुई हो वो भ्रष्टाचार पे बोलेगा।
नहीं नहीं, भ्रष्टाचार, आप जिस भ्रष्टाचारियों के साथ मिलकर सरकार चला रहे हैं, आपको यह भी तो पता होगा ना,
आप आपके तो आका की भ्रष्टाचार में सजा हो चुकी है भाई, अभी तो छूट क्या है, वो भ्रष्टाचार पे बात करेंगे, वो लॉ एंड ऑर्डर के बारे में बात करेंगे।
या उनको सजा नहीं हुई थी? वो भारतीय जनता पार्टी की वॉशिंग मशीन में धुल चुके हैं क्या? वो भारतीय जनता पार्टी की वॉशिंग मशीन में धुल चुके हैं क्या?
दुलेना कांड है,
आपको कम से कम बोलने से पहले यह सोचना चाहिए कि आपने
कंडेला कांड है, मैम कांड है, लोग भूल चुके हैं आपको, इसलिए आपको एक पहला छोड़ा है भाई
रामराज जी, डैनवाल जी, अब आपकी बात भी पूरी हुई, अब चर्चा में आगे बढ़ते हैं।
जी।
बेनीवाल जी, कहीं ऐसा तो नहीं कि भूपेंद्र हुड्डा का कद या उनकी, जो कि उनके चाहने वाले, उनके समर्थक ही दावा करते हैं कि उनकी लोकप्रियता लगातार बढ़ रही है, उदयभान भी चूंकि उनके खेमे से आते हैं, दीपेंद्र हुड्डा भी लगातार पब्लिक में लोगों के बीच एक्टिव हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि एस आर के खेमा दो हज़ार चौबीस के चुनाव को आर्या पार की लड़ाई के तौर पर देख रहा हो, तभी बार बार ही नारे लग रहे हैं कि बाप बेटे की नहीं चलेगी या तानाशाही नहीं चलेगी, एक ही परिवार की कांग्रेस में नहीं चलेगी।
जी जी नमस्कार ज्योति जी, सभी साथियों को नमस्कार, सभी दर्शकों को भी मेरा नमस्कार।
नमस्कार।
नमस्कार भाई।
आ, देखिए ज्योति जी, दस साल पहले हरियाणा से कांग्रेस को जनता ने नकार दिया था।
हम्म
दस साल पहले नकारा था, उसके बावजूद जब ये पिछली बार सत्ता में रह गए थे तो उन्होंने कहा था कि हमारी कुछ खामियां रह गई थी जिनकी वजह से हम सत्ता में नहीं आ पाए और अब हम उन खामियों को दूर करेंगे। लेकिन वही खामियां पहले भी सिर फोड़े जाते थे, आज फिर से वही पूरे हरियाणा के अंदर जहां भी ऑब्जर्वर जा रहे हैं ऑब्जर्वर गो बैक का नारा लग रहा है। ये तो जब हमें आजादी मिली थी उस टाइम पे साइमन गो बैक के नारे लगते थे, उस तरीके की आज माहौल हरियाणा के अंदर इस कांग्रेस पार्टी के या कांग्रेस पार्टी के जो लोग हैं उन्होंने आज हरियाणा का माहौल बिगाड़ा है इस ये सब काम करके। वहां पर ऑब्जर्वर को गो बैक कर देना, ये नारा लगा देना, दीपक बावरिया मुर्दाबाद भी कह देना, जो कि पार्टी का प्रभारी है, जिन्होंने कहा कि मैंने तो बहुत बड़े बड़े अलग अलग राज्य देखे हैं, मैं बना के दूंगा, मैं बहुत अच्छा काम करके दूंगा, लेकिन उसके खिलाफ भी नारा मुर्दाबाद का लगा देना, ये एक बहुत शर्म की बात है कांग्रेस पार्टी के लिए।
हाँ, टफ राज्य।
और भूपेंद्र सिंह हुड्डा इनके मुख्यमंत्री रहे हैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से, विपक्षी नेता भी हैं आज के दिन, लेकिन उसको भी इन्होंने कह दिया कि बाप बेटे की नहीं चलेगी, यानी कि पार्टी में खुद की आपसी सामंजस्य नहीं है, प्यार का माहौल नहीं है, सौहार्द का माहौल नहीं है। जिस पार्टी के अंदर एकता ना हो, जिस पार्टी के अंदर प्यार का माहौल ना हो, लड़ाई झगड़े हो, सिर फोड़ते हैं, वो हरियाणा की जनता का क्या भला करेंगे। ज्योति जी, आज कांग्रेस को इकट्ठा होकर के जनता के मुद्दों के लिए सड़कों पर होना चाहिए था, सरकार के खिलाफ की सरकार आज आशा वर्कर को काम नहीं दे रही है, आशा वर्कर के खिलाफ है, सरपंचों के खिलाफ है, किसानों के खिलाफ है, जितने भी तमाम मुद्दे थे उन सब के लिए सारे कार्यकर्ताओं को, पूरी कांग्रेस को इकट्ठा होकर के आज जनता के बीच जाने की जरूरत थी, ना कि आपस में सिर फोड़ने की जरूरत थी। अपने ही प्रभारियों का, अपने ही ऑब्जर्वर्स को मुर्दाबाद या गो बैक का नारा लगाने की इनको जरूरत नहीं थी। इनके साथ ही साथ आम आदमी पार्टी ने भी एक भिवानी के अंदर विशाल शपथ ग्रहण समारोह किया नए पदाधिकारियों का, चार हजार के लगभग वहां पर नए पदाधिकारी पहुंचे और सबने ये शपथ ली कि अब की बार आम आदमी पार्टी।
बेनीवाल जी, आप आप लोगों के पास, कांग्रेस के पास तो बड़े नेता हैं, तो लड़ाई भी बड़ी है, आप लोगों के पास कहाँ नेता है?
जी,
आप लोग तो जिसको भी पदाधिकारी बनाएंगे उसके अलावा कौन होगा सामने खड़ा होने वाला?
आम आदमी पार्टी में आम आदमी ही नेता है ज्योति जी।
हम्म
यहां पर किसी बड़े नेता की या किसी आ, परिवारवाद की यहां पर जरूरत नहीं है कि दादा होगा फिर पोता होगा पड़पोता होगा, ये सारी एक हरारकी आम आदमी पार्टी में नहीं है।
अच्छा।
आम आदमी पार्टी सिर्फ जनता के मुद्दों पर काम करती है, स्कूल हो, हॉस्पिटल हो, बिजली हो, पानी हो, महिला सुरक्षा की बात हो या फिर बुजुर्गों की तीर्थ
हम्म
आओ तो दिल्ली में भी देख लिया, सोलह साल की लड़की का दांत बना दिए थे।
यात्रा की बात हो, इन सारी बातों के लिए आम आदमी पार्टी आज जनता के बीच है। उस इन सब चीजों के लिए ग्यारह लाख नए सदस्य हम लोगों ने बनाए। आम आदमी पार्टी को बड़े बड़े चेहरों की जरूरत नहीं है, बड़े बड़े चेहरों की जरूरत अगर कांग्रेस को है, कांग्रेस के अंदर है और वहां पर ऐसे लठ बज रहे हैं, ऐसा झगड़ा हो रहा है, सिर फोड़ रहे हैं, तो ऐसे
ठीक है। हम्म तो कांग्रेस के साथ हैं आप लोग, इंडिया इंडिया जिसको लेकर आज अरविंद केजरीवाल ये कह रहे हैं कि इंडिया से सरकार भी बौखलाहट के। आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता यहाँ बैठकर कह रहे हैं कि हमें कांग्रेस जैसे नेताओं की जरूरत नहीं, वहां तो सिर्फ उठते हैं। ये क्या विरोधाभास है आप लोगों का?
आपने आपने ज्योति जी, आपका प्रश्न ये था कि आपकी पार्टी के अंदर बड़े बड़े नाम नहीं है।
तो प्रश्न के हिसाब से आपकी पार्टी का मत थोड़ी ना, नहीं आपका मत थोड़ी ना बदलेगा, पार्टी का कोई स्टैंड भी तो होगा ना।
हमारे हमने स्पष्ट बोला है कि हमारी पार्टी में बड़े बड़े नामों की, आम आदमी पार्टी की बात हो रही है, मैं गठबंधन की बात कर ही नहीं रहा।
मैं मैं प्रश्न अगर बदलूंगी तो आपके उत्तर बदल जाएंगे, आपकी पार्टी का मत बदल जाएगा, स्टैंड बदल जाएगा।
यहां पर ज्योति जी गठबंधन की बात नहीं हो रही, आम आदमी पार्टी की बात हो रही है। आम आदमी पार्टी से क्वेश्चन किया आपने कि आपके पास बड़े बड़े नाम नहीं है। मैंने कहा कि हमारे पास बड़े बड़े नाम नहीं है, हमारे पास आम आदमी है। जो जनता है वही जनार्दन है और वही जनता आम आदमी पार्टी के साथ खड़ी है।
नहीं, शुरुआत में भी आपने कहा कि इनकी तो
वो तो दिल्ली की जनता ने भी
आम आदमी,
लड़ाई, इनका तो सिर्फ उठना जारी रहता है, इनमें तो
देख लिया, अब तो पंजाब की जनता ने भी देख लिया।
अरे बीजेपी के भैया, आपको तीन बार धूल चटाई है दिल्ली के अंदर, आपकी तो
अनुशासन नहीं है, तो इस पार्टी से आपकी विचारधारा ही नहीं मिलती तो क्या गठबंधन गया आप लोगों का?
दिल्ली में नहीं, आप आप
सात सात एम पी होने के बाद सात एम एल ए नहीं जीता पाए आप लोग।
आप महिलाओं की सुरक्षा की बात कर रहे हो, वो सोलह साल के दलित के बेटे ने क्या कसूर किया था, उसको चाकुओं से गोद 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 डाला।
आप याद करो उस चीज को। अरे संदीप सिंह के खिलाफ क्या स्टैंड है आप लोगों का? संदीप सिंह के क्या खिलाफ स्टैंड आपका?
अच्छा होता आप आपका सी एम आपका सी एम वहां जाता, उस दलित परिवार के आंसू पूछता, उसको एक करोड़ रुपए देता, उसको सरकारी नौकरी देता, उसके आंसू तक नहीं पूछा आपने।
महिला सुरक्षा के लिए क्या बात करेंगे आप? अरे महिला सुरक्षा पे बोलो, संदीप सिंह के साथ हो या महिला कोच के साथ हो? महिला कोच वहां रो रही है, आज आशा वर्कर रोडों के ऊपर है, आशा वर्कर रो रही है।
दिल्ली को बर्बाद कर दिया आपने।
एक पारुल नाम की आशा वर्कर हमारी बहन आज शहीद हो गई।
पंजाब में आपकी सरकार है, पंजाब पंजाब में युवाओं को नशे में धकेल दिया दिया।
आप लोगों को शर्म नहीं आई इस बात के लिए? बात करते हो यहां बैठ करके, महिलाओं के सम्मान की बात करो।
आप आप लाइन ऑर्डर की बात करते हो,
नहीं बेनीवाल जी ऐसे नहीं,
किसानों को टंकियों पर चढ़ना पड़ता है आपने
आप विकास की बात कर रहे हो,
रामराज जी
मुआवजा लेने के लिए,
दिल्ली को आपने बर्बाद कर दिया।
आप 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 सबके बीच में
किसानों को मुआवजा देना पड़ेगा आप लोगों को।
इतना इतना आपका,
लगातार बोल रहे हैं,
सरपंचों पर लाठियां चलाते हो।
आप हरियाणा का लाल, हरियाणा का लाल, हरियाणा का हिस्सा क्यों नहीं दिलवा देते?
बीजेपी की सरकार लठतंत्र की सरकार है और कांग्रेस की सरकार झगड़ा पार्टी है।
हरियाणा में एस वाई एल का पानी दिलवा देते, हरियाणा हरियाणा का हिस्सा दिलवा दो, हरियाणा की भूमि दिलवा दो।
एक लठ चलाती है, एक आपस में लठ चलाती है। एक बीजेपी की सरकार है जो जनता के ऊपर लठ चला रही है, एक कांग्रेस की सरकार है जो आपस में लठ चला रही है।
हरियाणा का लाल, हरियाणा का लाल। पंजाब में जाके कहता हूँ हरियाणा को एक बूंद पानी नहीं मिलेगा, और फिर दिल्ली में कहता हरियाणा हमारे को पानी नहीं दे रहा।
एक आम आदमी पार्टी है जो जनता के बीच जाती है, जनता के मुद्दे उठाती है, जनता के लिए काम करती है।
हरियाणा का हिस्सा दिलवा भाई, पंजाब में आपकी सरकार है, एस वाई एल पर क्यों नहीं बोलते आप?
आप ये बताओ कि आप महिलाओं के साथ हो कि नहीं हो? आप ये बताओ संदीप सिंह के साथ हो या महिला कोच के साथ हो?
एस वाई एल के बारे में क्यों नहीं बोलते हो आप?
महिला कोच के साथ हो या संदीप सिंह के साथ हो?
अरे दिल्ली में सोलह साल की दलित बेटे ने क्या कसूर किया था?
जिसके ऊपर एक जिसके ऊपर छह धाराओं है, छह धारा, छह धारा के साथ उस पर छह धारा, आपको पता है कि नहीं पता है?
सोलह साल की दलित बेटे ने क्या कसूर कर दिया था? उसको चाकुओं से गोद डाला। आपका मुख्यमंत्री वहां शोक प्रकट करने भी नहीं गया।
संदीप सिंह छह धाराओं के साथ आज वो क्यों भागते घूम रहे हैं?
अरे अच्छा, अच्छा होता एक करोड़ रुपया उस परिवार को देता, एक सरकारी नौकरी देता, उस परिवार के आंसू पूछता।
क्यों अग्रिम जमानत ले रहे हैं? क्यों अग्रिम जमानत ले रहे हैं? अगर इतने सही है तो, इतने सच्चे हैं तो अग्रिम जमानत के लिए क्यों भाग रहे हैं?
आपका मुख्यमंत्री गया भी नहीं, आपका मुख्यमंत्री नहीं गया, तो महिलाओं के बारे में बोलते हो।
वो जेल में चलान कर रहे हैं क्या? आप मुख्यमंत्री जो है बीजेपी के, जो
ये क्या ये क्या
दिल्ली दिल्ली में दिल्ली
मुख्यमंत्री खट्टर साहब हैं,
डिबेट कर रहे हैं आप लोग?
हरियाणा में आपका
चद्दर तान के सो रहे
ये
खाता खुलने वाला नहीं
हैं,
रामराज जी आप
है।
चद्दर
क्या डिबेट कर रहे हैं?
हरियाणा की जनता
तान के सो रहे हैं
बेनीवाल जी,
विकास चुकी
इसी
लिए पूरे
है।
बेनीवाल जी
हरियाणा का बेड़ा गर्क कर रखा
हरियाणा की
आप रुकिए अभी,
है।
जनता बहुत जागरूक है।
बेनीवाल जी
बीजेपी के जो हमारे मुख्यमंत्री
दोनों की
पंजाब वालों ने,
हैं
ऑडियो डाउन की जाए,
दिल्ली वालों ने बता
वो चद्दर तान
पीसीआर
दिया है, वो कार्ड कॉपी कर आगे पलट चलने वाली नहीं है।
के सो रहे हैं। चद्दर तान के सोने का नतीजा ये है स्कूल बंद
पीसीआर दोनों की ऑडियो
हरियाणा में आपका
हो रहे हैं, स्कूल
डाउन की जाए।
खाता खोलने वाला नहीं
बेनीवाल
बंद कर दिया
है।
जी, बेनीवाल
आप लोगों ने, महिलाओं
मूंगे के कान वाले
जी सर
को सुरक्षा नहीं दे
सपने
ये क्या ये
रहे,
देखने छोड़ दो।
क्या चिल्ला चिल्ली है,
दारू का
हरियाणा में
ये क्या कर रहे हैं
घोटाला कर रहे हो आप लोग।
आपका कुछ होने वाला नहीं है।
आप लोग, ये क्या डिबेट कर रहे हैं आप लोग,
बीजेपी के प्रवक्ताओं की ये बहुत
हरियाणा में आपका होने
ये क्या
बड़ी गलत आदत है।
वाला कुछ नहीं है।
ये
डिबेट कर रहे हैं आप लोग, क्यों समय?
हरियाणा की जनता बहुत होशियार है।
अरे सर सुनिए शर्मा जी, एक तो आप सबके बीच में बोलते हैं, दूसरा बेनीवाल सुनिए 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 अभी सुनिए आप, अरे बेनीवाल जी अभी भी रुकिए, आप रुकिए।
ये बीजेपी के सारे प्रवक्ताओं की आजकल दिक्कत हो गई है, बाय डिफॉल्ट है इनके बीच में ये।
और शर्मा जी दूसरा परेशानी ये भी है, आपके साथ साथ आम आदमी पार्टी को म्यूट करेंगे, ये स्टूडियो में है, ये म्यूट नहीं होंगे, मेरे माइक से भी इनकी आवाज जाएगी, फिर आपको लगेगा आपको म्यूट कर दिया गया है। तो बेटर ये है कि आप सुने दूसरों को, थोड़ा धैर्य दिखाया कीजिए। आप हर एक प्रवक्ता के बीच में बोलते हैं। जादून साहब, अक्टूबर दो हज़ार सोलह की बात करें, अशोक तंवर का आरोप है कि सिर फोड़ा गया, जानलेवा हमला किया गया, खुद उनकी ओर से आरोप लगाए गए, तब लगा कि कांग्रेस की वाकई बहुत बुरी स्थिति है। अब जबकि दो हज़ार चौबीस के चुनाव में जा रहे हैं, उम्मीद ये की जा रही थी हालात सुधरेंगे, लेकिन हालात सुधरने के बजाय बिगड़ते लगातार जा रहे हैं। बाबरिया ने कहा कि एकजुट करेंगे, अनुशासन लाएंगे, लेकिन अब तक तो कम से कम नाकाम नजर आ रहे हैं।
ये प्रभारी आए और इन्होंने अभी दिल्ली में बैठक करवाई थी जिसमें राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे भी मौजूद थे और उन्होंने सभी नेताओं को ये कहा था कि किसी तरह से सबको एकजुट होकर चुनाव लड़ना है और गुटबाजी और बयानबाजी बंद करना। लेकिन उसका असर ये हो रहा है कि अब बयानबाजी तो छोड़िए, लात घूसे चल रही।
हम्म
ऐसा है कि दूसरे दलों में भी मतभेद तो है, नेता एक दूसरे के खिलाफ टिप्पणी कर देते हैं, लेकिन लात घूसे चलने की नौबत तो अभी कांग्रेस में ही दिखाई दे रही। तो ऐसी स्थिति में अब कांग्रेस का ये चुनावी भविष्य क्या होगा जो दो हज़ार चौबीस कुछ कह पाना बड़ा मुश्किल है। और इस तरह से हो रहा है तो मुझे लगता है कि हाई कमान को कुछ एक्शन, क्योंकि जिस तरह से लात घूसे चलने की नौबत आ गई, इस तरह से जो है अनुशासन तोड़ा जा रहा है। अगर उनको लगता है कि कोऑर्डिनेटर एक एक ही गुट के कोऑर्डिनेटर बना दिए गए और वो सही राय नहीं रखेंगे तो उनको पार्टी के मंच पर अपनी बात कहनी चाहिए।
हम्म
तो पार्टी के मंच पर कहने की बजाय वो तो खुद ही एक्शन ले रहे हैं और गुट बना के जहां कोऑर्डिनेटर पहुंच रहे हैं वहां नारेबाजी कर रहे हैं और दूसरा गुट भी जो है उनके टकराव के लिए खड़ा है और टकराव हो भी रहा है। तो ऐसी स्थिति में कांग्रेस के भविष्य की क्या उम्मीद की जा सकती है? अब वो ये है कि आम आदमी पार्टी के नेताओं ने इन पर टीका टिप्पणी करना शुरू कर दिया है। इसके अलावा आम मतदाता पर भी कोई अच्छा प्रभाव नहीं पड़ता है ऐसी घटनाओं का, ऐसी गतिविधियों का।
बिल्कुल।
इस तरह की गुटबाजी जो इतनी बहुत जबरदस्त है तरीके से चल रही है कि वो कहीं कुछ फिजिकल करने को तैयार है, मारपीट करने को तैयार है, कहीं पार्टी के हित और हित का उनको बिल्कुल ध्यान नहीं है। तो मुझे लगता है कि सब बिल्कुल ब्लाइंड वे में अंधे तरीके से किया जा रहा है। तो ये पार्टी हाईकमान को जरूरत है कि वो आइडेंटिफाई करे कि कौन लोग इस तरह का काम, और वो कुछ संतुलन भी स्थापित करें कि वो कहते हैं कि पिता पुत्र की पार्टी हो गई तो उसको किसी तरह से संतुलित किया जाए।
हम्म
और ये जो कोऑर्डिनेटर बनाए गए हैं क्या एक ही पक्षी तरीके से एक ही ग्रुप के लिए बना दिए गए हैं, तो इसमें हाई कमान ही कुछ कर सकता है, क्योंकि हाईकमान के दखल से ही इस पर कुछ नियंत्रण किया जा सकता है।
हम्म हम्म बिल्कुल, हाईकमान ही कुछ कर सकता है कि ये बार बार उम्मीद भी की जाती है। लेकिन गर्ग जी, आप ये कह रहे हैं कि बड़े नेताओं के बयान, जब मारपीट की नौबत आ गई है सर, कब तक आप लोग ये कहकर कि हम मजबूत हैं या ये कहकर कि हम तो इंटरनल डेमोक्रेसी हमारी गई, लोकतंत्र के आंतरिक, कब तक आप लोग गुटबाजी पर पर्दा डालते रहेंगे? और क्या वाकई कभी संज्ञान नहीं लेगा हाईकमान?
ज्योति जी, मैंने जितने धैर्य से इन सभी प्रवक्ताओं को सुना, तो अब एक डेढ़ मिनट उतने धैर्य से मैं आशा करूंगा ये लोग मुझे भी सुन ले।
हम्म
ये तो ज्योति जी भगवान का लाख लाख शुक्र है कि ये जो डिबेट है ये वर्चुअल मोड पे हो रही है, अदरवाइज चैनल पे डिस्कशंस तो हो रही थी कि हमारी पार्टी के फुल, मतलब जो आप ये तथाकथित शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर कहीं स्टूडियो में होती तो आज आप खुद इस बात की जिम्मेदार हो जाती है। प्रवक्ता आपस में एक दूसरे का किस प्रकार से मान मर्दन करने के लिए तैयार बैठे थे। तो चलो मैं इस बात पर नहीं आता, मैं बारी बारी जवाब दे देता हूं। सबसे पहले आम आदमी पार्टी के हमारे मित्र हैं, मैं एक लाइन में उनकी बात का जवाब देता हूं, ज्यादा समय लगाने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि इतनी बड़ी तो पार्टी हरियाणा में वो हुई नहीं है।
अच्छा
जितने इनके प्रदेश के अंदर मेंबर थे सारे पदाधिकारी बन गए हैं और आदमपुर उपचुनाव में इनके साथ क्या बना था वो इनको खुद पता है। रजवंत जी बड़े सीनियर पत्रकार हैं, मेरे छोटे भाई हैं, मैं इनको एक लाइन में कहूं कि आप अपने एटीट्यूड को ऐसे ही बनाए रखना मेरे मित्र, मेरे भाई, क्योंकि इस एटीट्यूड से आपकी एक आई है और यही आपका तरीका और सलीका रहा तो भगवान आपका भला करे, चौबीस में आपकी वो एक भी नहीं आएगी। अब मैं भारतीय जनता पार्टी के जो हमारे सीनियर प्रवक्ता बैठे हैं, मैं थोड़ा विस्तार पूर्वक ज्योति जी इनकी बातों का उत्तर दे देता हूं। जब ये बात को शुरू करते हैं तो मुद्दा मनोहर लाल खट्टर जी की उपलब्धियां बताए ना, मोदी जी की उपलब्धियों के नाम पर क्या मोदी जी हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं? मोदी जी इस देश के माननीय प्रधानमंत्री हैं।
बताऊंगा
अरे आप खट्टर जी की बात क्यों नहीं करते? और खट्टर जी की बात करें तो उनको बताइए कि जब वो जब कोई कार्यकर्ता उनको मुकुट पहनाता है तो वो कहते हैं कि मैं फरसे से गर्दन काट दूंगा, है कोई उनको बुक्का देने जाए तो बुक्का लेने से स्वीकार कर देंगे।
बताऊंगा बताऊंगा, आप आप सुनोगे जब तो बताऊंगा।
पब्लिक मीटिंग के अंदर ये कहेंगे कि मैं तेरे को पिटवा दूंगा, है कोई जज की बात करे तो बोला जज का माथा खराब हो चुका है।
राकेश जी, मैं आपसे सवाल, ठीक है आपको सभी पर
मतलब किस प्रकार
बोलूं?
कोई टिप्पणी करनी थी आप कर चुके हैं, ऐसा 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 नहीं होगा गर्ग साहब कि नौ साल से मुख्यमंत्री है मनोहर लाल और उनके पास उपलब्धियां नहीं होंगी।
की भाषा। और यौन शोषण के आरोपी, ज्योति जी सुनिए सुनिए
जाहिर है उपलब्धियां हैं, दस साल हुड्डा साहब रहे उनके पास भी उपलब्धियां रही होंगी, हम उस बात से भी इनकार
हमारी सरकार ने वो काम, ज्योति जी मैं
तो ज्योति जी वो
नहीं नहीं देखिए
बोलूं, अब
उपलब्धियां
डिरेल करने वाली
इनका जवाब दूं?
बताने के लिए वो उपलब्धियां बताने के लिए प्रवक्ता बैठे, ये प्रवक्ता यहाँ क्या करने आए हैं?
बात है ना ये। शर्मा जी, आपको जवाब देना होगा तो मैं आपसे अभी आपसे सवाल करूंगी। मैं ये पूछ रही हूँ आपसे गर्ग साहब, कभी आपका हाईकमान संज्ञान
ये प्रवक्ता ज्योति जी
आप
लेगा क्या?
प्रवक्ता यहाँ क्या करने आए हैं?
आरोप लगा रहे हैं, मैं उसका जवाब दे रहा हूं।
ये प्रवक्ता,
कभी कोई संज्ञान लेगा क्या आपका हाईकमान या पार्टी?
मैं मैं सरकार की बुराई सुनने के लिए नहीं बैठा हूं, मैं जवाब दे रहा हूं आपकी बातों का।
अरे शर्मा जी सुनिए, अभी आरोप
कभी कभी
आप सुनना नहीं चाह रहे,
खत्म नहीं हुए हैं, आरोप
कभी कोई संज्ञान लेगा?
आप सुनना नहीं चाह रहे, मैं आपका जवाब दे रहा हूं।
खत्म नहीं हुए हैं। यौन शोषण के आरोपी संदीप सिंह, वो
अरे मनोहर लाल ने तो
गर्ग
महिला
वो काम कर दिया जो
जी, संदीप सिंह
कोच इंसाफ मांग रही
कोई नहीं कर
टॉपिक नहीं है
है,
पाया।
आज का।
जिस बेटी के लिए पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर मुख्यमंत्री जी कहते हैं इस्तीफा नहीं लेंगे, नहीं लेंगे।
गरीबों के बच्चों को नौकरियां दे दी, बिना खर्ची बिना पर्ची के नौकरियां दे दी।
चुप कराइए ज्योति जी, चुप कराइए शर्मा जी को, ये
परिवारवाद, भाई भतीजावाद, क्षेत्रवाद, जातिवाद, सब वादों से ऊपर
रामराज जी,
डिबेट यही खत्म हो
उठकर नौकरियां दी,
मैं नहीं अलाउ करूंगी आपको, आप
जाएगी।
समान विकास कार्य
अब हम
आप फिर से बीच में बोल
करवाए।
लोगों के फरसे से
क्या
रहे हैं सर।
सिर बांटेंगे क्या?
करोगे आप मनोहर लाल का?
आप जातिवाद का जहर घोलेंगे क्या?
शर्मा जी, शर्मा जी, आपके आपके समय में कोई नहीं बोलता है, लेकिन आप ही मनमानी ना करें, निवेदन कर रही हूं मैं आपसे, आप सभी के बीच में बोलते हैं, मैंने आपको अभी टोका
सर, नूह के अंदर साजिश किसने रची? नूह के अंदर साजिश किसने रची? जब मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं कि परमिशन नहीं है।
सर सुन तो लो,
तो सुन लेंगे सर तरीके से, आपके समय में आपको विस्तार से
सुनो।
ज्योति जी, जब बात निकलेगी तो दूर तक जाएगी।
सुनेंगे।
शर्मा जी को कहिए धैर्य से बात को सुने।
गर्ग साहब, आप क्यों डिरेल कर रहे हैं डिबेट को? आप क्यों डिरेल कर रहे हैं? मैंने मैंने आपसे ये पूछा, अक्टूबर दो हज़ार सोलह में जो हुआ, सुनिए सुनिए, उस पर उस पर क्या कोई संज्ञान लिया गया?
अगर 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 और मैं डीरेल नहीं कर रहा, मैं डीरेल
अशोक तंवर पर जब हमला हुआ, उससे पहले जब नेताओं के बयान आए तभी कोई संज्ञान लिया गया? सैलजा के रहते हुए आपकी लिस्ट नहीं आई, उनसे पहले अशोक तंवर के रहते हुए आपकी लिस्ट नहीं आई, उदय भान के अब भी आप लोगों की लिस्ट नहीं आई है, तो कोरी दावेदारी की लिस्ट आएगी, अभी लिस्ट आएगी, सितंबर के अंत तक लिस्ट आएगी।
अशोक
और ग्राउंड रियलिटी क्या है? आपके कार्यकर्ता, आपके समर्थक आपस में मारपीट कर रहे हैं, टकराव कर रहे हैं, इस पर उत्तर दीजिए ना आप।
ज्योति जी जो जो ज्योति जी एक पुराना मुहावरा है, मैं उत्तर दे रहा हूं, एक पुराना मुहावरा है, पर उपदेश कुशल बहु तेरे, अपना घर संभलता नहीं और हमारे घर की ये लोग चिंता करते हैं, लेकिन
अच्छा अच्छा
तो ये कांग्रेस
जिम्मेवारी से आपके
अपना घर में लठ लठ बज
पर भी लागू होगा,
प्रश्नों का जवाब मैं अवश्य
रहा है वो
ये कांग्रेस, इनफैक्ट
दूंगा।
संभाल रहे हैं,
ज्योति जी, दो हज़ार उन्नीस
ये कांग्रेस पर ही लागू हो रहा है।
लठ बज रहा है वो घर संभाल रहा है।
के चुनाव के अंदर भी
बोलिए आप।
सुन लो ज्योति जी, सुन लीजिए, आप आप प्रश्न कीजिए, मैं कह रहा हूं, मैं आपकी बात का उत्तर दे।
तो
दो हज़ार उन्नीस के अंदर भी हमारा संगठन नहीं था, दो हज़ार उन्नीस के अंदर भी यही परिस्थितियां थी। भाजपा अपने आप को पिचहत्तर पार का नारा देकर बैठी थी, उसके बावजूद भी इकतीस विधायक हरियाणा की माननीय सम्मानीय जनता ने हरियाणा की विधानसभा के अंदर कांग्रेस पार्टी के अंदर चुनकर भेजे थे।
हम्म हम्म
मैं तो ये समझता हूं कि यहाँ इनेलो के प्रवक्ता बैठे, आम आदमी पार्टी के बैठे हैं और भारतीय जनता पार्टी के बैठे। अरे भाई, आप लोग तो भगवान से शुक्र मनाओ ना कि हमारा संगठन ना बने। आप लोग हमारे ऊपर तो प्रेशर कर करके हमारा संगठन बनवा दिया, बगैर संगठन के इकतीस ले आए, संगठन के साथ इकहत्तर आएंगे, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा हरियाणा के मुख्यमंत्री बनाएंगे।
नब्बे नब्बे की नब्बे जीत जाओगे, नब्बे की नब्बे जीत जाओगे, नब्बे की नब्बे जीत जाओगे, संगठन बन गया तो।
और जहां पन्ना प्रमुख की बात करते हैं, ये पन्ने ऐसे पटेंगे इस बार, आपके पन्ने पटेंगे शर्मा जी, पन्ने पन्ने पटेंगे इस बार आपके, घर घर तक कांग्रेस है।
अरे आप आप
और आखिरी बात और सुनिए, अगर इतना अहंकार है, आपको चैलेंज करता हूं, आप मध्यावधि चुनाव कराइए, आज घोषित कीजिए चुनाव लोकसभा के साथ करवाइए। अगर आपके मुख्यमंत्री को चुनाव नहीं हरवा दे तो हमारा नाम भी राकेश गर्ग नहीं, कांग्रेस
चलिए, एक खबर अब सामने आ रही है कि आ, ठीक है,
अरे अरे वो तो पता ही चल रहा है, आपका लठ बजने लग रहा है, पता चल रहा है।
पार्टी के प्रवक्ता की हैसियत से कह रहा हूं आपको ये बात मैं।
आ, आपके आपके रणदीप सुरजेवाला देवतुल्य जनता जनार्दन को राक्षस कह रहे हैं, जनता वोट देगी आपको, वोटों की इच्छा करते हो आप, फिर उनको शराब देते हो।
कुमारी कुमारी सैलजा और रणदीप सुरजेवाला दिल्ली पहुंचे हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे, एक तो आप लोग मल्लि
शराब देना भूपेंद्र हुड्डा जी को दीजिए, जिसने आपको हरियाणा की राजनीति से बाहर कर दिया।
ये बूथों के जो पन्ना प्रमुख है, इनको खिलाने पिलाने के बहाने जो आप बुलाते हो, ये आते हैं, खाते पीते हैं और चले जाते हैं।
रणदीप सुरजेवाला के बारे में बोलते नहीं, मोहम्मद खान के बारे में बोलते नहीं। हमारा संगठन बहुत मजबूत है। पन्ना प्रमुख से आगे हमने बूथ कमेटियां भी बना ली, बूथ कमेटियां भी।
दो हज़ार चौबीस में शर्मा जी सारे पन्ने पटेंगे, मंत्री भी हारेंगे। उन्नीस में सारे मंत्री हारे, सारे मंत्री उन्नीस में हारे, दो हज़ार चौबीस में मुख्यमंत्री भी हारेंगे।
आपका संगठन तो अभी तैयार नहीं हुआ। अरे आपका तो जनता नकार चुकी है, नकार नकार चुकी है।
आप मुख्यमंत्री को कहो किसी सुरक्षित विधानसभा की सीट देख ले, अपने मुख्यमंत्री
रणदीप सुरजेवाला ने भाग के वहां राजस्थान से चुनाव लड़ना पड़ा। आपने शैलजा का
चलिए एक बड़ी
को कहो
और
एक बड़ी
करनाल
किरण चौधरी की बाहर
जानकारी मैं
छोड़ दे।
ड्यूटी
दे रही हूं। अभी आप
अगर मुख्यमंत्री
लगा दी।
दोनों अभी आप दोनों रुकेंगे,
जी करनाल से चुनाव लड़े
आपका लड़ बजने लग
पीसीआर पीसीआर दोनों
तो
रहा है, पहले अपना
को म्यूट कर दिया
मुख्यमंत्री जी
घर तो लो,
आए।
चुनाव हारेंगे शर्मा जी।
बीजेपी और कांग्रेस दोनों को म्यूट करें अभी, दोनों की ऑडियो डाउन करें अभी।
पहले अपना घर तो सुलझा लो।
कुमारी सैलजा की ओर से ट्वीट किया गया है जिसमें उन्होंने बताया है कि पार्टी के कार्यकर्ताओं में नाराजगी है, निराशा है और मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात के लिए पहुंचे हैं रणदीप सुरजेवाला और कुमारी सैलजा। तो पार्टी इंचार्ज को लेकर भी और साथ ही जो बैठक हो रही है उनमें जो तस्वीरें सामने आ रही है उसको लेकर आप कह सकते हैं कि एक रिपोर्ट शर्मा जी रखी जाएगी पार्टी अध्यक्ष के सामने, हाईकमान के सामने। लेकिन देखना यह है कि क्या इसे हाईकमान कंट्रोल करना चाहेगा या फिर कंट्रोल कर पाएगा, सवाल ये भी। रामराज जी,
ऐसा इनका कुछ इनका कुछ होने वाला नहीं है। यहाँ भी लठ बज रहा था, सेंटर में भी ऐसे लठ बजने लग रहा है। रणदीप सुरजेवाला यहाँ हरियाणा की राजनीति से बेदखल कर दी है भूपेंद्र हुड्डा जी ने। राजस्थान से उन्हें चुनाव लड़ना पड़ा, वो अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। और देवतुल्य जनता जनार्दन को जो आदमी राक्षस कहता हो, इनकी पार्टी का राष्ट्रीय महामंत्री राक्षस कहता है, तो जनता से वोट की इच्छा करता है। जनता तो नकार चुकी है इनको। केंद्र में भी हमारी सरकार बनेगी और राज्य में भी हमारी सरकार बनेगी। मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे, मनोहर जी तीसरी बार यहाँ पे वो मुख्यमंत्री बनेंगे।
आपको कोई गांव में नहीं घुसने देंगे।
हम्म
एक बार सत्ता, एक बार चुनाव करा के देख लो, आपको कोई गांव
कलोई से बाहर आप निकले नहीं,
आप बार बार आप बार बार जब ये कहते हैं कि रणदीप सुरजेवाला को बेदखल कर दिया गया, किसने बेदखल किया?
में नहीं घुसने देंगे। ये चीज का ये ये मत भूलो।
जींद बाई इलेक्शन खुद हारे, कैथल नहीं जीत पाए, राज्यसभा की सीट पर राजस्थान में भेज दिया पार्टी ने उनको, तो राज्यसभा में भेजा है ना, इलेक्शन तो यहाँ पे फाइट किए उन्होंने, दोनों में हारे, तो उसमें पार्टी क्या मदद कर सकती है?
नहीं इन्होंने यहाँ से चुनाव लड़ाते ही है। राजस्थान क्यों भेजा? डर के मारे राजस्थान गया था, भूपेंद्र हुड्डा हरवा देता उसको।
हम्म
उसका जवाब दो ना। ये कांग्रेस के मेरे भाई प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला का जवाब दो ना, वो भाग के राजस्थान से क्यों चुनाव लड़ना पड़ा? अशोक तंवर का सिर क्यों फोड़ा गया? वो दलित का बेटा आपका प्रदेश अध्यक्ष बन गया, भूपेंद्र हुड्डा से अलग होकर वो राहुल गांधी से यारी करने गया था, राहुल गांधी के दोस्त को ही उन्होंने सिर फोड़ दिया। आपकी आपकी पहले अपना अंदर का मामला सुलझाइए। जनता जनार्दन आपको नकार चुकी है, हर जगह आपकी पार्टी में लठ बजने लग रहा है।
हम्म चलिए, आप ये कह रहे हैं कि हरियाणा से उनको राज्यसभा भेजा जाना चाहिए था, लेकिन माकन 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 के केस में क्या हुआ वो भी देखा पूरे हरियाणा ने और पूरे ही देश ने।
जनता तो उन, उनको भी नकार चुकी है जो पिछहत्तर पार की बात कर रहे थे।
दहीनवाल जी, कहीं ना कहीं जो ऑब्जर्वर्स लगाए गए हैं उनको लेकर भी संशय है कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के बीच कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हुड्डा साहब की तरफ के ही हूं, कहीं ऐसा तो नहीं कि बैलेंस्ड बात ना रखें या निष्पक्ष बात ना रखें, इस बात को लेकर भी डर के, या इसके उलट भी ये लगे कि एस आर के एस आर के के खेमे के हों ये।
जी ज्योति जी, संगठन भारतीय जनता पार्टी का बने, जी जी मैं वही बता रहा हूँ, संगठन भारतीय जनता पार्टी का बने, कांग्रेस का बने, बनाना ही नहीं कोई पड़ेगा।
हम्म
और उसको मजबूत कैसे करे वो इन लोगों को करना पड़ेगा।
हम्म
इनेलो का मजबूत हम करेंगे, कांग्रेस का बीजेपी का वो अपना अपना करेंगे। लेकिन थोड़ी सी मिसकम्युनिकेशन कहाँ हो जाती है, इनको नारे लगाने की आदत पड़ी हुई है। और ये कांग्रेस के जो कार्यकर्ता है या नेता है वो ये भूल जाते हैं कि नारे भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ लगाने थे, वो अपने ऑब्जर्वर के ही खिलाफ नारे लगाने लग जाते हैं। हमारे साथी राकेश गर्ग जी अभी बता रहे थे, ये पन्ना प्रमुख के दूसरे जो पन्ना प्रमुख की जो बात कर रहे थे, अपने आप को मजबूत करने की जो बात कर रहे थे, उनके पन्ना प्रमुख सत्तर परसेंट साठ परसेंट एबसेंट रहते थे।
साची बात
शर्मा जी, क्या
ये चीज
तो निकल जाया करे भाई।
शर्मा
ये चीजें इनको
हम
जी, शर्मा जी,
पता नहीं लगता, इनको ये ये गलत ट्रैक पकड़ जाते,
मजबूत हैं, हम मजबूत हैं, हमारे भाई ने हमारे को मजबूत बताया है। साची बात तो दिल से निकल जाती है भाई, आत्मा सो परमात्मा।
ये गलत ट्रैक पकड़ जाते हैं, ये गलत ट्रैक पकड़ जाते हैं। चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा रात को सी एम बन के सोते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि सी एम बनने के लिए छियालीस विधायक चाहिए और उसके साथ संगठन भी
आपको
रामलाल जी, आप ये क्या
चाहिए। लेकिन ये
बताते हैं क्या?
कर रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं
एक दूसरे का
आप आप आपको
आप?
कांटा निकालने में इतने व्यस्त हो गए,
आपको आपको बता के सोते हैं, आपको बता के सोते हैं क्या?
एक दूसरे का कांटा निकालने में इतने मस्त हो गए कि इनको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा कि करना क्या है।
आपको बता के सोते हैं कि रात को सोने से पहले आपको फोन आता है क्या? कैसी बातें कर रहे हो, कैसे हवा में बातें कर रहे हो?
हाँ जी, नहीं नहीं, हकीकत क्या है गर्ग साहब, गर्ग साहब ये जो हकीकत है हम उससे वाकिफ करा रहे हैं।
जिम्मेवार पार्टी के प्रवक्ता होकर क्या अनर्गल बातें कर रहे हो आप? एक जिम्मेवार पार्टी के प्रवक्ता होकर क्या
अरे
मेरे को मेरे को आपकी पार्टी से कुछ नहीं लेना, लेकिन
अनर्गल बातें कर रहे हो आप?
गर्ग जी, आप इनके गर्ग जी आप बीच
आज आपकी जो भूमिका है वो मुख्य
और और
में, अभी आप बीच में
अरे
विपक्षी दल की भूमिका है।
ना बोलें, इनको इनकी बात
जो
गर्ग
पूरी करने दीजिए।
जो काम आपको करना था, आज आप मुख्य विपक्षी दल की भूमिका नहीं निभा रहे, तो मैं उंगली आपके ऊपर भी
गर्ग साहब,
ज्योति जी, मैं बीच में बोलना प्रेफर नहीं करता, लेकिन जब मैं बोल रहा होता हूं तो ये
उठाऊंगा, मैं उंगली भारतीय जनता पार्टी के ऊपर भी उठाऊंगा, क्योंकि वो सत्ता में
गर्ग
प्रवक्ता चुप नहीं होते, धारा प्रवाह बीच के अंदर बोलते हैं,
है, वो भी जनता के काम नहीं कर पा रहे। लेकिन आप ये
एक तो
इसीलिए
चीज देखिए तो सही
पी सी आर
मजबूरी हो जाती है।
कि जनता ने आपको किस चीज के लिए चुना था।
पी सी आर जो भी जिस सुनिए, जिस भी
जनता ने अगर आपसे सत्ता से
आत्मा सो परमात्मा।
प्रवक्ता से मैं सवाल करूं केवल
विमुख रखा है।
गर्ग साहब ने बढ़िया बात कही, हमारी तारीफ करी है।
उनकी, नहीं नहीं सुनिए, केवल उनकी ऑडियो रखी जाए, बाकी सभी को म्यूट रखा जाए। ये केवल समय बर्बाद हो रहा है, सभी बोल रहे हैं एक दूसरे के साथ में, केवल केवल डहीनवाल जी बात कर रहे हैं इस वक्त।
जी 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 ज्योति जी, जी जी ज्योति जी, मैं वैसे हालांकि आपको पता है, जी जी, और मैं यही बताना चाह रहा हूं कि अगर सत्ता भारतीय जनता पार्टी को मिली है तो उसका दायित्व बनता है, उसका नैतिक जिम्मेवारी बनती है कि वो जनता के हितैषी काम करे। और अगर जनहितैषी कहीं काम नहीं कर पाती है तो मुख्य विपक्षी दल आज कांग्रेस है, उसकी जिम्मेदारी ये बनती है कि वो जनता की एक समस्याओं का समाधान कराने के लिए सरकार से सवाल करे। लेकिन आज हालात ये बने हुए, कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी में नूरा कुश्ती चल रही है।
हम्म
मैं जो बार बार आपको जो चीज बताना चाह रहा था कि ये शेरो शायरी में समय व्यतीत कर रहे हैं, आज इनको ये मतलब नहीं है कि जनता किस किस समस्याओं से पीड़ित है, किस किस समस्याओं से ग्रसित है।
हम्म
ये वही भारतीय जनता पार्टी है जिन्होंने जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते थे, लेकिन ये बेटी के साथ दुराचारियों का सहयोग करने का काम करते हैं, चाहे ब्रजभूषण का सहयोग करने की बात करें, चाहे संदीप सिंह का सहयोग करने की बात करें।
हम्म चलिए आप आप विषय ठीक है, बेहद गंभीर विषय जिसकी आप बात कर रहे हैं, लेकिन ये आज इस मुद्दे पर हम बात नहीं कर रहे हैं, आज इस मुद्दे पर बात नहीं कर रहे हैं, डिरेल ना करें डिबेट को।
लेकिन
बेनीवाल जी बोलिए।
नहीं, मैं मुद्दे की बात नहीं कर रहा, मैं यही बात कर रहा हूं, ये वही भारतीय जनता पार्टी जिसने किसानों के ऊपर लाठियां चलाने का काम किया।
हम्म
आज शिक्षक दिवस के ऊपर भी ये कहते हुए बड़े शर्म की बात, शर्म महसूस हो रही है कि इन्होंने शिक्षकों को भी नहीं बख्शा, उन पर भी लाठियां चलाने का काम किया था इन्होंने, और आज अपने आप को ये कहते हैं कि हमारे से हर वर्ग खुश है, इनसे खुश कोई भी नहीं है।
ठीक है, अभी देखिए जो खबर है, ओके नहीं डहीनवाल जी अभी आप सुने, ये सुने सुने अभी एक तो मैं जो भी प्रवक्ता बात कर रहे हैं केवल उनकी ऑडियो जाएगी दर्शकों तक, मैं सभी को बता दूं, बाकी सभी म्यूट रहेंगे क्योंकि समय कम है और हमें चर्चा और करनी है। बेनीवाल जी अभी देखिए कुमारी सैलजा भी दिल्ली पहुंची हैं पार्टी हाईकमान के सामने, रणदीप सुरजेवाला भी पहुंचे हैं, उनकी वीडियो भी आ गई है, ट्वीट भी किया गया है, तो क्या मानकर चला जाए? हालांकि अभी तो देखना ये है कि क्या कुछ कहा जाता है, क्या कोई शिकायत करने या स्थिति हाईकमान के सामने रखने, और क्या वाकई हाईकमान में बार बार इस बात को रिपीट कर रही हूँ, क्या कोई संज्ञान लेगा अब जो हालात हो गए हैं हरियाणा कांग्रेस के?
निश्चित तौर पर ज्योति जी, ये संज्ञान लेने की ही बात है कि कांग्रेस पार्टी में इतनी बड़ी फूट जो पहले नेताओं के नाम से आती थी कि भाई सुरजेवाला का गुट है, सैलजा का गुट है, भूपेंद्र सिंह हुड्डा का गुट है, या फिर किरण चौधरी का गुट है, पहले नामों से आता था, लेकिन आज तो कार्यकर्ता भी जो इनके रीढ़ की हड्डी होंगे जो कांग्रेस की, वो आज वो भी आपस में झगड़ा कर रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं।
हम्म
तो निश्चित तौर पर आज ये एक इनकी हाईकमान के लिए एक बड़ी बैठक करने का निश्चित तौर पर एक बहुत बड़ा विषय आ गया है कि हरियाणा में संगठन किस तरीके से बनाया जाए। कि शायद नौ साल से संगठन इसी तरीके से नहीं बन पाया कि जिस दिन भी संगठन की हम आ, आवाज उठा देंगे उसी दिन ऐसी नौबत आप हरियाणा के सामने, हरियाणा के कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के सामने आ जाएगी और जो इनका चेहरा है वो असली चेहरा जनता के सामने पहुंच जाएगा।
ठीक है। हम्म
क्योंकि ये लड़ाई झगड़ा करते हैं, मैं बीच में भी कह रहा था, भाजपा जो है लठमार पार्टी है और कांग्रेस जो है वो झगड़ा पार्टी है।
हम्म
ये आपस में झगड़ा करते हैं और बीजेपी वाले जनता पर लाठीचार्ज करते हैं, चाहे वो सरपंचों की बात हो, किसानों की बात हो, महिलाओं की बात हो, आशा वर्कर की बात हो। रक्षाबंधन के दिन शर्म आनी चाहिए, रक्षाबंधन के दिन हमारी एक बहन, आशा बहन जो पारुल नाम की थी, वो शहीद हो गई अपनी लड़ाई लड़ते हुए। शर्म आनी चाहिए ऐसी भाजपा सरकार को, जजपा सरकार को, जिन्होंने हमारी बहन की शहादत ले ली। और आज भी वो बहनें कैंडल मार्च कर रही हैं, अपनी लगातार बातें, लगातार अपनी बातों को आज जनता के सामने रख रही हैं, चाहे वो किसान हो।
रामराज जी आप म्यूट हैं सर, आप म्यूट हैं, सभी म्यूट हैं केवल बेनीवाल जी के अलावा।
मैं यही बताया कि लाठ लठ तंत्र लठ तंत्र से भाजपा सरकार हरियाणा को चलाना चाह रही है।
मैं ये मैं नहीं चाहती सर आप विषय से दूर जाएं। जब मैं कांग्रेस को लेकर बात कर रही हूं और सूत्री सूत्र ये जानकारी दे रहे हैं कि दीपक बाबरिया को लेकर कहीं ना कहीं दोनों नेताओं की ओर से एक नाराजगी दिखाई गई है कि वो भेदभाव कर रहे हैं। हालांकि कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन सोर्सेज ये जानकारी दे रहे हैं, सूत्र ये जानकारी दे रहे हैं कि बाबरिया को लेकर कहा गया है।
वो देख
साथ ही कार्यकर्ताओं में निराशा के ये भी कहा गया है। राकेश गर्ग जी आपसे जवाब लेंगे इस बात का, लेकिन जादून साहब, दोनों नेता, दोनों बड़े नेता हैं। एस आर के की हम बात करें तो सैलजा और सुरजेवाला, एस आर के की जो तिकड़ी है हम कहें उसमें से दो बड़े नेता ये खड़गे से मुलाकात कर रहे हैं। खबर ये सामने आ रही है कि कहा जा रहा है कि कार्यकर्ताओं में रोष है, निराशा है, कुछ लोग कांग्रेस पार्टी में फूट डालने का प्रयास कर रहे हैं, ये बड़ी बात कही गई।
नहीं, देखिए, ऐसा है कि पहली बात तो ये है कि इन तीनों नेताओं के नाम पर जो गुट देने का काम कर रहे हैं, जो नारेबाजी, पहले इनको उनको नियंत्रित करना चाहिए कि ये जो आपको इस तरह की नारेबाजी और हाथापाई करने की जरूरत नहीं है। हम बैठे हुए हैं, हम पार्टी हाई कमान तक पहुंच सकते हैं, वहां आपकी बात रखेंगे, उनकी भावनाएं रखेंगे। तो इनको सबसे पहले जो इनके पता नहीं वो इनके समर्थक हैं या नहीं, या कोई साजिश के हिस्से के रूप में वो वहां भेजे गए और नारेबाजी करवाई गई है, तो ये पूरी एक तरह का जांच का विषय भी है।
हम्म
और इनके नाम पर अगर नारेबाजी हो रही है तो उनको पहले तो इससे इनकार करना चाहिए कि ये समर्थक जो हमारे नाम पर नारेबाजी कर रहे हैं इनसे हमारा कोई लेना देना नहीं।
हम्म हम्म
और फिर अगर है तो फिर उनको समझाना चाहिए, उनको शांत करना चाहिए।
हम्म
ये जिस तरह से खुले मंच पर जिस तरह से टकराव हो रहा है उससे कांग्रेस की साख गिर ही रही।
हम्म
कांग्रेस तमाम और देश दूसरे दलों की राजनीतिक दलों में आपसी प्रतिद्वंदिता होती है, एक दूसरे की कमियों को उठाने का काम करते हैं, लोगों के बीच में ले जाने का काम करते हैं।
ठीक है जी सर।
तो कांग्रेस को सोचना चाहिए उनका क्या हो रहा है।
हम्म तो देखिए, जिस बड़ी बड़ी खबर की हम बात कर रहे थे कि सैलजा और सुरजेवाला पहुंचे हैं पार्टी हाईकमान से मुलाकात के लिए, आ, क्या कुछ कहा गया कि वो हम आपको सुनवा देते हैं।
तो ये
बड़ी खबर इससे पहले हमने आपको बताई।
तो जो स्थिति अभी है, दो से तीन दिन से आप देख रहे हैं हरियाणा कांग्रेस में गुटबाजी की, उसे लेकर दिल्ली दरबार में सुरजेवाला और सैलजा ने शिकायत की है। सूत्रों के हवाले से जानकारी दे रहे हैं, हालांकि कुछ बातें मीडिया के सामने कह भी दी गई हैं और कुछ सूत्रों के हवाले से सामने आ रही है कि बाबरिया को लेकर भी कहा गया कि तो आला कमान के पास पहुंचा हरियाणा कांग्रेस में गुटबाजी का मुद्दा। पार्टी के दिल्ली दरबार में सुरजेवाला और सैलजा ने शिकायत की है। सुनवाते हैं आपको।
कुछ नहीं, हरियाणा में थोड़ा मामला जिस तरह से हो रहा है पार्टी के अंदर, तो हमारे जो वर्कर हैं कांग्रेस के निष्ठावान कार्यकर्ता थोड़े से अपसेट हैं, तो उस चीज़ को लेकर हमें लगा कि हम अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष के सामने अपनी बात उन, उनकी बात रखें कि जिस प्रकार से हरियाणा में पिछले दिनों से जो काम चल रहा है और जो जिस प्रकार के प्रभारी लगाए गए हैं ज़िलों में, तो स्वाभाविक है जो जेन्युइन कांग्रेसमैन हैं उनमें थोड़ी नाराज़गी और थोड़ी मायूसी आती है, तो उस हिसाब से हो रहा है। कुछ बाहर के प्रभारी हैं जो जहाँ जाकर वहाँ पर जिस तरह की बातें कर रहे हैं, तो वो कांग्रेस को मजबूत करने वाली बात नज़र नहीं आ रही, तो कार्यकर्ताओं में एक रोष तो पैदा होता है।
सुना, छत्तीसगढ़ प्रभारी हैं और इनसे पहले पूर्व केंद्रीय मंत्री भी रही हैं, प्रदेश अध्यक्ष भी रही हैं, कुल मिलाकर वरिष्ठ नेता के राकेश गर्ग जी, आप कुछ बचा के गुटबाजी का खंडन करने के लिए आपके पास प्रभारी जो नियुक्त किए गए हैं उन पर सवाल खड़े कर रहे हैं कुमारी सैलजा कि वो किस तरह की बात कर रहे हैं जेन्युइन कांग्रेस कार्यकर्ताओं में, तो क्या ये अलग अलग है कांग्रेस के कार्यकर्ता भी?
ज्योति जी ज्योति जी ज्योति जी आपको कांग्रेस पार्टी की भी और हमारे तम, तमाम नेताओं की दिल खोल कर भूरी भूरी तारीफ करनी चाहिए। क्यों करनी चाहिए? मैंने डिबेट की शुरुआत के अंदर एक बात आपको कही थी कि जिस प्रकार की बातचीत आज जो ये आपके चैनल के माध्यम से नजर आ रही है, तो हमारी एक बड़ी पार्टी, अगर किसी की कोई नाराजगी है, किसी का कोई पॉइंट है, तो आप ये देखिए कि अभी डिबेट करते करते वो बात हमारे शीर्ष हाई कमान तक चली गई, उनके संज्ञान में मामला है, निष्पक्ष रूप से बात होगी।
तभी तो गुटबाजी है ना पार्टी। अगर ये बात सुनिए सुनिए ये बात अगर बंद कमरे में पार्टी प्लेटफॉर्म पर हो जाती तो ये मजबूत थी पार्टी आपकी।
और मैं एक बात और ऐड करना चाहता हूं, सुनिए ज्योति जी, ज्योति जी,
मीडिया के सामने आकर बाइट दे रहे हैं, ट्वीट कर रहे हैं आपके नेता, फिर आप कहते हैं मजबूत है पार्टी, तो ये अगर बंद कमरे के भीतर बात थी तो आपकी पार्टी की नहीं नहीं ये ये कोई मजबूती नहीं है सर, आप भी जानते हैं ये कोई मजबूती नहीं है।
अगर ज्योति जी ज्योति जी अगर मैं पूरी अगर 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 मैं अगर मैं पूरी बात कर दूंगा ना ज्योति जी, तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
कीजिए,
बीच में टोकने से ना बात का ममत्व और भाव बदल जाता है। आप मुझे ये बताइए, यहाँ भारतीय जनता पार्टी, जजपा और इनेलो पार्टी के प्रवक्ता बैठे हुए हैं, कोई एक एग्जाम्पल आपको याद आता है राष्ट्रीय स्तर से लेकर प्रदेश स्तर तक कभी उन्होंने कोई चुनाव कराकर संगठन का निर्माण करवाया हो? पूरी दुनिया ने देखा, पूरे हिंदुस्तान ने देखा कि मल्लिकार्जुन खड़गे जी एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया के द्वारा राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनकर आए।
इनकी पार्टी की लोकतांत्रिक प्रक्रिया है इनकी भी।
इससे पहले हरियाणा के अंदर हमने यूथ के एक चुनाव की प्रक्रिया के माध्यम से क्या है, रातों रात अध्यक्ष पता,
नहीं नहीं नहीं, नड्डा नड्डा साहब के लिए भी लोकतांत्रिक प्रक्रिया का ही दावा करते हैं लोग भी। आप डिरेल कर रहे हैं, लेकिन अभी अभी आप दूध का दूध पानी का पानी ऐसे करेंगे क्या?
किसी कार्यकर्ता से पूछकर बताइए, क्या उससे पूछकर नड्डा जी को?
मैं जब ये कह रही हूँ मीडिया के सामने बाइट दे रही कुमारी सैलजा, आप नड्डा के इलेक्शन पर चले गए।
सुनिए ना, सुनिए ना ज्योति जी, नहीं नहीं, मैं आपको एक संगठनात्मक प्रक्रिया बता रहा हूं कि लोकतांत्रिक प्रक्रिया के अंदर किस प्रकार कांग्रेस पार्टी अपने अध्यक्ष का चुनाव बिल्कुल सार्वजनिक डोमेन में आकर करती है। यह नहीं है कि रात को नड्डा जी का कार्यकाल खत्म हुआ और सुबह कार्यकर्ताओं को फिर बता दिया कि जी नड्डा जी का कार्यकाल फिर बढ़ा दिया गया।
तो उससे उससे जो प्रभारी हैं जो प्रभारी हैं जो प्रभारी हैं क्या वो सही से नियुक्त नहीं किए गए हैं?
अरे भाई, कार्यकर्ताओं की राय का क्या होगा? आप सुनिए,
प्रभारी कैसी बात कर रहे हैं लोगों के बीच में जाके? क्या कांग्रेस के कार्यकर्ता निराश हैं? कुछ लोग कांग्रेस में फूट डाल रहे हैं। इतने सारे सवाल हैं, इन सवालों को छोड़कर आप चले गए कि नड्डा साहब को कैसे इलेक्ट किया गया, उन्हें कैसे चुना गया।
देखिए देखिए ज्योति जी, ज्योति जी, मैं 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 आपके मैं मैं आप आप ज्योति जी सुनिए सुनिए सुनिए, मैं आपके उस प्रश्न के उत्तर पर भी आ जाता हूं। मैं शुरुआत से इस बात को कह रहा हूं और बिल्कुल ईमानदारी और खुले मन से कह रहा हूं कि संगठन निर्माण की प्रक्रिया चल रही है। हर कार्यकर्ता छोटे से छोटा, बड़े से बड़ा, उसकी आपत्तियां, सुझाव, उसके जो विश्लेषण है उनको आमंत्रित किया जा रहा है। ये एक बंच, एक इकट्ठा सारा का सारा डाटा इकट्ठा किया जा रहा है।
ठीक है
इसके अंदर अच्छी प्रतिक्रियाएं भी आ रही है और कुछ नेगेटिव प्रतिक्रियाएं भी आ रही है।
ठीक है, मैं आखिरी कमेंट अभी ले लूं, समय नहीं है।
जो प्रभारी नियुक्त किए गए, चाहे वो हमारे तमाम नेता, उनके माध्यम से हाईकमान।
शर्मा जी काफी धैर्य से सुन रहे हैं, काफी देर से।
आखिरी सिर्फ एक लाइन सुन लीजिए, सिर्फ सिर्फ
रामराज जी, हम्म
जी।
एक लाइन, एक लाइन सुन लीजिए।
ऐसा ऐसा ज्योति जी,
आज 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 शिक्षक दिवस है,
मैं देखिए,
अगर ये ये लोकतंत्र की बात कर रहे हैं,
शिक्षक दिवस है आज ज्योति सांगवान जी।
हाँ
ये लोकतंत्र की बात कर रहे हैं। खड़गे साहब ने खुद खुद राहुल गांधी का धन्यवाद किया था, भाई इनका आशीर्वाद से मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष बना हूं। और और ये बात करें लोकतंत्र की, हर जगह जहां ऑब्जर्वर जा रहे हैं, जैसे साइमन कमीशन गो बैक के नारे लगे थे, ऐसे observer go back, observer go back हर जगह।
और ये नारे लगे भी क्यों ना, जब सैलजा ये कह रही है कि ऑब्जर्वर किस तरह से नियुक्त किए गए हैं, सवाल उठा रही है, वो वो किस तरह की बातें कर रहे हैं, वो दूसरे राज्यों के हैं, तो एक बड़ी नेता जो एस आर के में से एक है, पहला नाम जो कि आता है सैलजा, वो खुद सवाल खड़े कर रही है।
रणदीप रण, रणदीप सुरजेवाला अपना बदला ले रहे हैं, उनको हरियाणा की राजनीति से बेदखल कर दिया, उनको राजस्थान में भेज दिया।
ज्योति जी शर्मा जी को कहिए इनके लिए आइडियल स्थिति है, मध्यावधि चुनाव करवा ले।
और फिर ये लोकतंत्र की बात करें,
इनको कहो मध्यावधि चुनाव हरियाणा में
चलिए
फिर कह रहे
डिक्लेयर करा दे।
समय कम है, लेकिन हम एक बार सुन लेते हैं रणदीप
अगर ये इतने भरोसेमंद है,
हमने विकास
रणदीप
इतने आशान्वित
कार्य किए
सुरजेवाला क्या कह रहे हैं।
है,
रणदीप
समान रूप से पूरे हरियाणा में, और नौकरियां।
को ये लगता है, अगर इनको ये लगता है कि हमारा संगठन नहीं।
सुरजेवाला ने भी, भी सुनवा दीजिए पीसीआर।
मैं शैलजा जी आज उन्हीं कांग्रेस के ओरिजिनल कार्यकर्ताओं की वेदना, उनकी तकलीफ, उनकी पीड़ा, जिस प्रकार से उनको दरकिनार किया जा रहा है, उसकी चर्चा अध्यक्ष जी से करने आए हैं। हमने अपनी बात पूरी तरह से उनके समक्ष, संगठन महासचिव जी के समक्ष रखी। परिवार की चर्चा परिवार में ही होगी, उससे बाहर उससे ज्यादा चर्चा करना उचित नहीं। पर जिस प्रकार से एक ऐसा प्रांत जो कांग्रेस जीत रही है, एक सोची समझी रणनीति के तहत कुछ लोग उस प्रांत में बिखराहट पैदा करना चाहते हैं, वो कदापि स्वीकार।
जादून साहब, आपका आखिरी कमेंट में चाहूंगी। ओरिजिनल कार्यकर्ता, कुमारी सैलजा कह रही थी जेन्युइन कार्यकर्ता, तो क्या ये कांग्रेस भी अलग अलग हो गई है? कौन से असली कार्यकर्ता हैं, कौन से नकली कार्यकर्ता हैं? अब इस बात की भी लड़ाई होगी।
नहीं, अब देखिए ऐसा है कि ये जो असंतुष्ट नेता हैं वो अपने अपने तरीके से परिभाषित कर रहे हैं। अब ये जरूर कह सकते हैं कि ये पुराने कार्यकर्ता हैं।
हाँ,
अब हमेशा ये ये भी कहा जाए कि ये जेन्युइन कार्यकर्ता हैं, दूसरे पार्टियों के या दूसरे नेताओं के साथ जेन्युइन कार्यकर्ता नहीं है, ऐसा कहना तो ठीक नहीं है।
राविंदरजीत सिंह जी हैं, वीरेंद्र सिंह जी हैं, उनको मना लीजिए ना आप लोग।
और अब ये है कि अभी तो हुड्डा के नेतृत्व में उदयभान चौधरी जिस तरह से काम कर रहे हैं,
अरे आप उनको मनाइए ना,
हम्म
तो तमाम दूसरी पार्टियों के नेता कांग्रेस में आ रहे हैं।
अपने असंतुष्ट नेताओं को मनाइए ना।
अब आप जो नए नेता आ रहे हैं तो आप उनको भी कहेंगे कि ये जेन्युइन नहीं है, तो ऐसा नहीं है। नए पुराने तो हो सकते हैं, लेकिन आप इसको कहें किसी को नॉन जेन्युइन कहें, किसी को नॉन जेन्युइन कहें, तो ये तो बनता नहीं है। बाकी जो समस्याएं हैं और जो ग्रीवेंसेज हैं वो आप पार्टी हाईकमान के समक्ष रखिए और हाईकमान कोई ना कोई रास्ता निकाले।
बिल्कुल। देखिए, अभी छुपाने को गुटबाजी के नाम पर कांग्रेस में कुछ बचा नहीं है। जब सैलजा ये कह रही है कि कुछ लोग कार्यकर्ताओं में निराशा के कुछ लोग पार्टी में फूट डाल रहे हैं, रणदीप सुरजेवाला कह रहे हैं कुछ लोग पार्टी में बिखराव लाने का प्रयास कर रहे हैं, तो अभी कितने भी दावे किए जाएं कि पार्टी एकजुट के, लेकिन सभी के सामने है स्थिति क्या है। आप सभी का बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने वक्त दिया, चर्चा हमने की। चुनाव करीब आ रहे हैं, संगठन के गठन का इंतजार के, लेकिन क्या ऐसे हालात में कांग्रेस पार्टी संगठन बना पाएगी? क्या ऐसे हालात में सत्ता में आने का कांग्रेस सपना देख सकती है? इन सवालों के जवाब लेने की कोशिश की। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।